अरवल में आज गुल्ली बीघा गांव में हम पहुंचे हुए हैं, जो अरवल में तीसरा स्थान लाने वाले जो छात्र हैं। क्या नाम हुआ आपका?
कौशल कुमार।
कौशल कुमार जी, आपको कैसा महसूस लग रहा है?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा महसूस लग रहा है। खुशी आपका है?
जी बहुत।
बहुत खुशी है। ये बताइए आपके पिताजी का नाम क्या हुआ?
प्रेमचंद महतो।
प्रेमचंद महतो क्या करते हैं?
मजदूरी।
मजदूर का लड़का अरवल में तीसरा स्थान लाने वाले हैं। आ- आपके माताजी हैं?
जी।
अच्छा, माताजी हैं। माताजी के क्या नाम हुआ आपका?
रीता देवी।
रीता देवी। ये बताएं कि आपका बच्चा तीसरा स्थान अरवल में लाया, आपको कैसा महसूस हो रहा है?
बहुत बढ़िया।
बहुत अच्छा लग रहा है। ये इन्होंने बताया कि बहुत अच्छा लग रहा है। आपका पोता दादी जिला में तीसरा स्थान लाया है, आपको कैसा महसूस हो रहा है?
बढ़िया लगैत है बाबू।
बढ़िया लग रहा है, खूब खुश हैं।
हाँ। हाँ खूब खुशी।
चलिए कौशल जी, आप पढ़ाई आगे की ओर भी करना चाहेंगे?
जी।
आगे पढ़कर आप क्या बनना चाहेंगे?
आईएएस।
आईएएस बनना चाहेंगे। गरीब का लड़का अरवल में जिला टॉप किया है, जो तीसरा स्थान लाया है, आईएएस बनने की इनकी तमन्ना है। और इनके गार्जियन हैं, इनके बाबा हैं। क्या नाम हुआ बाबा?
राम गुलाम महतो।
राम गुलाम महतो, आपका पोता अभी जिला में तीसरा स्थान लाया, आपको कैसा महसूस हो रहा है?
खूब अच्छा लग रहा है।
खूब अच्छा लग रहा है। और कुछ ग्रामीण साथी हैं, इनका चचा लाएंगे। क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम रंजीत प्रसाद है।
रंजीत प्रसाद जी, आपका गांव का नाम रोशन किया है और जिला में तीसरा स्थान लाया, आपको कैसा महसूस लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है सर जी, बहुत अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा महसूस लग रहा है।
बहुत अच्छा गौरव की बात है जो इतना नंबर लाया है।
आपका बहन जी?
संगीता कुमारी।
संगीता कुमारी जी, ये जो अभी यहाँ कौशल जी जिला में तीसरा स्थान लाए हैं, आपको कैसा महसूस लग रहा है?
बहुत अच्छा फीलिंग हो रहा है।
बहुत अच्छा फीलिंग हो रहा है।
हाँ, मेरे गांव का नाम रोशन हुआ है।
चलिए चाची, आपका नाम क्या होल?
बासो देवी।
बासो देवी, अपने के पोता अभी जिला में तीसरा स्थान ले ले बरन, लड़का है, तो कैसा महसूस हो रहा है आपको?
लड़का है। हाँ। हाँ, खूब अच्छा।
खूब अच्छा महसूस कर रहे हैं।
गरीब के लड़का बहुत अच्छा ले है लमर।
अच्छा, तो लड़कन को आप सबको पढ़ाइएगा ना?
हाँ हाँ, सबके पढ़ाइएगा।
हो गया। और जिला में अ, लगातार हम लोग घूम रहे हैं, जो फर्स्ट किए हैं किशन कुमार जी और कौशल कुमार जो तीसरा स्थान लाए हैं, उनके यहाँ आए हुए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है। आज एक कहावत है कि गुदड़ी के लाल, तो एक गुदड़ी के लाल साबित हुए हैं। ये अपने ही नहीं, गांव का नहीं, ये पुन- इन्होंने पूरे जिला का नाम रोशन किया है, इसलिए इनको बहुत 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 बधाई। और कभी भी इनको हमारी ज़रूरत पड़ेगा कहीं भी किसी मोड़ पे, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो, स्वच्छ क्षेत्र में हो या ऐसे भी, तो मैं इनके साथ हूँ। इस गांव से, चूँकि इस गांव से मैंने मेरा पहला भी संबंध रहा है, पहले मैं आ चुका हूँ। चुनाव के पहले मैं लगातार जब कार्यक्रम करता था तो इस गांव में आया था, तो आज फिर दोबारा आने का मौका इन्होंने दिए हैं। मैं बहुत बहुत बधाई इस भाई को देता हूँ। आप डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, आई आईआईटी करें, आईएएस बने, आईपीएस बने, ये मेरा पूरा आशीर्वाद आपके साथ है।
चलिए, और कुछ साथी हैं हमारे यहाँ भाजपा के जिला मंत्री हैं शंकर जी, उनसे हम रूबरू होते हैं।
कौशल कुमार जी अभी बिहार के रिजल्ट जो आया है उसमें कौशल कुमार जी पूरे हमारे जो जिला में तीसरा स्थान लाए हैं। पहले तो हम इनको बहुत बहुत बधाई देते हैं, शुभकामना देते हैं कि हमारे एकदम अंतिम पायदान के व्यक्ति जो अपनी मेहनत से परिश्रम करके आज जिला में तीसरा स्थान हासिल किए। यह हम सभी जिलावासियों के लिए बहुत खुशी की बात है। और आगे भी ये पूरा जिलावासी और यहाँ के जो पढ़ने वाले जो युवा हैं उनके लिए प्रेरणा बन रहे हैं। उनसे इनसे प्रेरणा लेना चाहिए कि इनका मार्गदर्शन करके शिक्षा के क्षेत्र में अपना अलख जगाएँ और हमारे जिला को नाम रोशन करें।